नमस्कार मैं हुनिवेदता तिहारों का सीजन शुरू हो चुका है नवरात्री, दर्शहरा, दुर्गापूजा निकल चुका है और अब सभी को इंतजार है तो दीपावली खा जिसके पहले ही लोगों में इसको लेकर उच्साह देखने को मिलता है दुकाने सज जाती है, बाजार में रोशनी बढ़ जाती है और लोग घर को सजाने के लिए खरिदारी करने लगते हैं और इन सबसे पहले जो सबसे जरूरी चीज है वो है घर की सफाई दरसल दिवाले से पहले घर की सफाई करते वक्त लोग अक्सर परेशान रहते हैं कि आखिरकार सफाई के दौरान कौन सा समान घर से बाहर निकाले और कौन सा घर में रखें और ऐसे में घर की सफाई करते वक्त हम कई बार कुछ पुरानी चीजों को दोबारा संभाल कर रख लेते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन पुरानी चीजों से आपका मोह घर में नकारात्मक उजजा का संचार करता है और सकारात्मकता को कम करता है यानि इन पुरानी चीजों से आपका मोह आपको कंगाली की कगार पर ला सकता है ऐसे मैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि दिवाली के सफाई के दौरान आप लोगों को घर की किन चीजों को बाहर का रास्ता दिखा देना चाहिए घर में किसी भी तरह का कांच टूटा नहीं होना चाहिए फिर चाहिए वो खिरकी का हो या फिर दर्वाजे का बर्तन का सेट हो या फिर आईना तूटे हुए काच के सामान को घर में रखने से वास्तो का दोश होने की संभावना होती है और मानसिक तनाव भी इससे बना रहता है इसके लावा अगर आपकी घर में टूटा हुआ पलंग रखा है या तो उसे सही करवा लीजे या फिर इस दिवाली उसे घर से बाहर करतीजे क्योंकि टूटे हुए पलंग को लेकर मानेता है कि घर में ऐसे पलंग को रखने से वैवाहिक जीवन में कलहे होता है टूटी हुई किसी भी तरह की तस्वीर या फ्रेम को भी घर के अंदर जगे ना दें किसी भी तरह के ऐलेक्ट्रोनिक्स आइटेम को घर से बाहर निकाल फेकें क्योंकि इससे वास्तुदोश होने के संभाव ना होती है घर में अगर किसी के भी घड़ी खराब है तो उसे कतई गर में न रखें ऐसा माना जाता है कि घड़ियों के स्थिती से हमारे घर परिवार की उनती निर्धारित होती है यदि घड़ी सही नहीं होगी तो परिवार के सदस्य कारे पून करने में बाधाओं का सामना करेंगे और काम तैस समय में पून नहीं हो पाएगा घर का मुख्य दर्वाजा अगर तूटा हो तो उसे भी ठीक करवाले किसी भी तरह का तूटा फर नीचर घर के अंदर ना रखें इससे आपके भविश्य को नुकसान पहुँच सकता है तूटे डिब्बे, खराब खिलोने, बेकार सजावती सामगरे, फटे कपडे, तूटी चप्पल और पुरानी चादरें जितनी जल्दी हो सके इन्हें भी घर से निकाल दीजे और इसके अलावा घर में पिछले साल के बचे दिये न जलाएं, नए दिये खरीदें और दीपावली मनाएं तो देखा आपने, जिस घर में वास्तोष होता है, वहां आर्थिक समस्याओं का सामना भी अक्सर लोगों को करना पड़ता है ऐसे में चीजों को घर से बाहर कर ही, घर में दीपावली और धन की देवी लक्षमी की पूजा करें ताकि मा लक्षमी प्रसंद होकर आपकी घर में विराजमान हो